Hello class eleventh students, trigonometric functions के सेकंड एक्सरसाइज के फोर्थ क्वेश्चन को हम लोग आज के वीडियो में सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन है find the values of other five trigonometric functions. हमें गिवन है कि सेक एक्स जो है थर्टीन बाई फाइव के इक्वल है और एक्स जो है फोर्थ क्वाड्रेंट में है। तो हमें बचे हुए पांच ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस की वैल्यू निकालनी है। मैंने आपको कई बार बताया है कि अगर आपके पास ये एक्स वाई प्लेन है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में सभी के सभी पॉजिटिव होते हैं, सेकंड वाले में साइन और कोसेक पॉजिटिव होते हैं, थर्ड वाले में टेन और कॉट पॉजिटिव होते हैं और लास्ट वाले में कॉस और सेक पॉजिटिव होते हैं। ठीक है, हमें गिवन है सेक एक्स जो होता है वो थर्टीन बाई फाइव के इक्वल होता है, ऐसा क्वेश्चन में हमें गिवन है। तो कॉस एक्स तो तुरंत निकल जाएगा क्योंकि कॉस एक्स जो होता है वो सेक एक्स का उल्टा होता है, तो थर्टीन बाई फाइव का उल्टा क्या हो जाएगा, फाइव बाई थर्टीन। ठीक है, एक सेकंड में कॉस एक्स निकल गया। और अगर sec x thirteen by five है तो सेक एक्स का फॉर्मूला हाइपोटेनियस बाई बेस होता है। हाइपोटेनियस की वैल्यू थर्टीन है, बेस की वैल्यू फाइव है, तो मैं यहाँ लिखूंगा हाइपोटेनियस की वैल्यू थर्टीन है और बेस की वैल्यू फाइव है। तो आप चाहें तो ये फॉर्मूला लगा सकते हैं, हाइपोटेनियस का स्क्वायर परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, और यहाँ से अगर परपेंडिकुलर की वैल्यू निकालेंगे तो आएगा आपका ट्वेल्व। ठीक है, निकाल के देख लीजिएगा। तो अगर मुझे साइन एक्स निकालना है तो मुझे चाहिए होगा परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस, क्योंकि साइन एक्स का फॉर्मूला होता है पी बाई एच, लेकिन साइन एक्स जो होता है वो फोर्थ क्वाड्रेंट में नेगेटिव होता है, तो इसलिए हमारा फॉर्मूला बनेगा माइनस पी बाई एच। तो माइनस पी मतलब माइनस ट्वेल्व और एच मतलब आपका थर्टीन। तो अगर साइन एक्स निकल गया है तो कोसेक एक्स तो एक सेकंड में आ जाएगा, क्योंकि कोसेक एक्स जो होता है वो साइन एक्स यानी माइनस ट्वेल्व बाई थर्टीन का उल्टा होता है, तो जाएगा माइनस थर्टीन बाई ट्वेल्व। अब निकालेंगे कॉस एक्स जो कि होता है बेस अपॉन हाइपोटेनियस, लेकिन क्योंकि कॉस जो है वो सॉरी कॉस एक्स तो निकाल चुके हैं, फालतू निकालना है। टेन एक्स, टेन एक्स निकालना है जो कि है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, लेकिन टेन एक्स जो होता है वो फोर्थ क्वाड्रेंट में नेगेटिव होता है। टेन एक्स जो होता है टेन एक्स वो फोर्थ क्वाड्रेंट में नेगेटिव होता है, इसलिए हमें आगे माइनस का साइन लगाना पड़ेगा। तो ये जगह माइनस पी की वैल्यू क्या होगी, परपेंडिकुलर की वैल्यू थी ट्वेल्व और बेस की वैल्यू थी आपकी थर्टीन सॉरी फाइव थी, तो टेन एक्स की वैल्यू आ गई माइनस ट्वेल्व बाई फाइव, तो आपका कॉट एक्स क्या हो जाएगा, टेन का उल्टा that is minus five by twelve. आपके आंसर्स कंप्लीट हो गए। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आए होंगे, और समझ में आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि tan x minus sine x की वैल्यू क्या होगी, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ठीक है, आज के इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।